हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, Study Smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप सबका जो इंतज़ार है वो ख़त्म हो चुका है। आईबीपीएस ने आरआरबी के नोटिफिकेशंस निकाल दिए हैं और इस नोटिफिकेशंस के साथ ही बहुत सारे जो रूमर्स चल रहे थे उनका भी अंत हो गया है। तो अब ये ऑफिशियल हो चुका है कि जो नोटिफिकेशन है आईबीपीएस के द्वारा ही निकाला गया है। और यहाँ पे इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये जो नोटिफिकेशन है इसमें क्या बातों का उल्लेख किया गया है, क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं जिनको आपको ध्यान में रखना चाहिए। हो सकता है कुछ बातों को लेकर के आपको कन्फ्यूज़न हो, वो भी मैं यहाँ पे ख़त्म करूँगा। साथ ही साथ हम यहाँ पे देखेंगे कि आपको इसके लिए तैयारी कैसी करनी चाहिए, क्या कुछ आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो ध्यान से देखिएगा पूरा वीडियो, तभी आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ पाएंगी। उसके बाद भी अगर आपके पास कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे वो कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स क्या हैं आईबीपीएस के नोटिफिकेशन में लिखी हुई। तो नोटिफिकेशन की जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट है सबसे पहले कि कब से स्टार्ट हो रहा है रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो, तो वो स्टार्ट होगा आपका चौबीस सात दो हज़ार सत्रह से और उसकी लास्ट डेट कब है, चौदह आठ दो हज़ार सत्रह। ठीक है, तो ये आपको टाइम दिया गया है रजिस्ट्रेशन का, एडिट करने का, मॉडिफिकेशन करने का। साथ ही साथ फीस जो जमा करनी है पेमेंट का, उसकी भी डेट आपकी सिमिलर ही है, इनमें भी कोई अंतर नहीं है। चौबीस से चौदह तारीख का तक की डेट है फीस जमा करने की। और जो फीस जमा करने का मोड है वो कैसा है, ऑनलाइन ही है आपका, तो इसलिए ऑफलाइन फीस जमा करने का कोई ऑप्शन यहाँ पे नहीं है। ओके, उसके बाद यहाँ पे चार डेटें आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकती हैं। ये चार डेटें जो हैं इनको थोड़ा सा आपको कन्फ्यूज़न यहाँ पे पैदा क्या हो सकता है कि ये जो चार डेटें दी गई हैं ये प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग के लिए दी गई हैं। ठीक है, ये ऑफिसर स्केल वन और ऑफिस असिस्टेंट इनकी कब से कॉल लेटर मिलेगा प्री एग्जामिनेशन का और कब इनका एग्ज़ाम होगा प्री एग्जामिनेशन वाला। तो ये जो एग्ज़ाम है ट्रेनिंग पर्पज़ के लिए होता है, जिनको जानकारी नहीं कैसे एग्ज़ाम वगैरह देना है, तो इसको आप ध्यान नहीं दीजिएगा, या फिर अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं तो आप ध्यान दीजिएगा। ठीक है, मेन आपका जो डेट है वो क्या है डाउनलोड करने का, कि प्री जो हमारा होगा प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम, उसके लिए जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, कॉल लेटर आपको कब मिलेगा, तो ऑफिसर स्केल वन का जो होगा वो अगस्त दो हज़ार सत्रह में आपको उपलब्ध हो जाएगा और ऑफिस असिस्टेंट का सितंबर दो हज़ार सत्रह में उपलब्ध होगा। और एग्ज़ाम कब होगा ऑनलाइन जो प्री है, तो ऑफिसर स्केल वन का जो एग्ज़ाम होगा उसके लिए तीन डेटें अभी तक हैं, नौ नौ दो हज़ार सत्रह, दस नौ दो हज़ार सत्रह और सोलह नौ दो हज़ार सत्रह। मतलब सितंबर में ही तीनों डेटें हैं, नौ, दस और सोलह, ये तीन डेटें रखी गई हैं इसके इसके लिए स्केल वन के लिए। ठीक है, जिसको पीओ के नाम से हम जानते हैं। ऑफिस असिस्टेंट के लिए क्या डेटें हैं, सत्रह, तेईस, चौबीस, ये तीन डेटें क्या हैं ऑफिस असिस्टेंट के लिए। मतलब ऐसा समझिए कि जब ऑफिसर स्केल वाला एग्ज़ाम खत्म होगा उसके बाद आपका ऑफिस असिस्टेंट वाला एग्ज़ाम होगा। और अगर आपने दोनों फॉर्म भरे हुए हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका होगा, बैक टू बैक आप एग्ज़ाम देंगे तो आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। मतलब रिजल्ट आने की उम्मीद ज़्यादा बढ़ जाती है अगर आप जितने ज़्यादा एग्ज़ाम देते हैं।
फिर यहाँ पे बता रहे हैं कि प्री का जो रिजल्ट होगा उसकी डेट कब है, तो वो कह रहे हैं कि अक्टूबर 2017 में दोनों के रिजल्ट आपके घोषित कर दिए जाएंगे। आगे पीछे भी हो सकते हैं, एक साथ भी हो सकता है। उसके बाद कह रहे हैं मेंस एग्ज़ाम होगा, वो कब होगा, तो मेंस एग्ज़ाम के लिए कॉल लेटर आपको मिल जाएंगे अक्टूबर से ही, और ऑफिस असिस्टेंट का जो होगा वो नवंबर से मिलेगा, ठीक है। और एग्ज़ाम होगा कब, तो कह रहे हैं ऑफिसर स्केल वन टू थ्री का जो एग्ज़ाम है वो पाँच ग्यारह मतलब पाँच नवंबर को रखा गया है, और जो ऑफिस असिस्टेंट का एग्ज़ाम है उसके लिए बारह नवंबर की डेट अभी तय की गई है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, स्केल वन टू थ्री में अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो पाँच नवंबर को आपका मेंस का एग्ज़ाम होगा। ये ध्यान में रखने वाली बात क्यों है, क्योंकि जब आप तैयारी करते हैं तो आपको ये समझ में आएगा कि यहाँ पे प्री और मेंस के बीच में आपको कितना टाइम मिल रहा है, कि जो आपका स्केल वन का रिज़ल्ट है वो आपको अक्टूबर में मिलेगा और पाँच नवंबर को ही आपका मेंस का एग्ज़ाम हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि प्री के रिज़ल्ट और मेंस के बीच में मेरे ख्याल से ज़्यादा से ज़्यादा आपको पंद्रह सोलह दिन का ही टाइम यहाँ पे दिया जाएगा, जैसा कि हमेशा होता है। तो अगर आप अपनी तैयारी को प्री के हिसाब से, मतलब प्री में जैसे अभी बताएंगे कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और रीजनिंग ही पूछा जा रहा है, केवल दो ही सब्जेक्ट आप पढ़ते हैं और सोचते हैं कि फिर मेंस की तैयारी बाद में करेंगे, तो ये मैं अभी से ही आपको बता दे रहा हूँ कि ये तरीका आपका पूरी तरीके से गलत होगा, ठीक है। शुरुआत तो होती है, लोग कहते हैं कि पहले जब प्री ही नहीं निकल रहा है तो मेंस की तैयारी क्यों करें, तो आप पूरी तैयारी अपनी करके रखिए, क्योंकि अगर आपका प्री निकल भी जाएगा तो मेंस की तैयारी तो आपकी है नहीं, आधी तैयारी करके आप एग्ज़ाम तो नहीं निकाल सकते हैं। घर वालों को थोड़ा सा खुश कर सकते हैं कि नहीं प्री तो मैंने निकाल लिया, मेंस में रह गया, ठीक है। लेकिन ये किसी को सांत्वना देने, अपने आप को सांत्वना देने का मतलब नहीं है। यहाँ पे आपको नौकरी चाहिए तो दोनों की तैयारी आपको अभी से करनी होगी, आज से, ठीक है। फिर यहाँ पे बता रहे हैं कि डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट कब है मेंस का जो है वन स्केल वन टू थ्री का, वो नवंबर में ही आपको दे दिया जाएगा रिजल्ट। और फिर इंटरव्यू के लिए जो कॉल लेटर डाउनलोड करने की डेट है वो दिसंबर में होगी, और जो इंटरव्यू होगा वो भी करें दिसंबर में ही आपका कंडक्ट हो जाएगा। मतलब इंटरव्यू और मेंस के रिजल्ट के बीच में आपको ऐसे ही पंद्रह बीस दिन का समय मिलेगा, जिसके बीच में आप इंटरव्यू की पूरी बहुत ही अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हैं, बहुत ही पर्याप्त समय है। और कह रहे हैं कि प्रोविजनल जो अलॉटमेंट है ऑफिसर स्केल वन टू थ्री और ऑफिस असिस्टेंट का, वो आपका जनवरी 2018 तक पूरा हो जाएगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट डेट थी। और यहाँ पे क्या आपको ध्यान रखना है कि प्री और मेंस के एग्ज़ाम की तैयारी आपको अभी से, आज से करनी होगी, तभी आप निकाल सकते हैं पूरा एग्ज़ाम, वरना आधे में जाके आपका रुकना तय है। केवल मैथ और रीजनिंग को फोकस करके चले फिर तो आप नहीं निकाल पाएंगे, ये बात आप मान करके चलिए अभी से, ठीक है। फिर आगे चलते हैं, देखते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कौन लोग फॉर्म भर सकते हैं इसमें। तो सबसे पहली बात जो आती है वो एज की है। एज सबसे बड़ा फैक्टर होता है। तो यहाँ पे जो एज कैलकुलेट की जा रही है और एक सात दो हज़ार सत्रह तक की डेट से आपका लिया जाएगा कि यहाँ तक आपकी एज कितनी है, उसी हिसाब से आप फॉर्म भर सकते हैं। जैसे ऑफिस असिस्टेंट का है तो यहाँ पे एज रखी गई है अठारह साल से अट्ठाईस साल।
ये आपको रेंज दी गई अठारह से अट्ठाईस, मतलब एक सात दो हज़ार सत्रह तक आपको अठारह साल का हो जाना चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और इसके बाद अगर आप अट्ठाईस साल से ऊपर होते हैं तो आप एलिजिबल नहीं हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए डेट रखी गई। यहाँ पे डेट भी लिखी गई है कि दो सात नाइनटीन एट्टी नाइन से अगर आपकी पहले की पैदाइश है, डेट ऑफ बर्थ अगर आपकी इससे पहले की है तो आप फॉर्म नहीं भर सकते, और एक सात उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद अगर आप पैदा हुए हैं तो भी आप फॉर्म नहीं भर सकते, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिए, ऐसा ही सारे पोस्टों के लिए लिखा गया है। स्केल वन के लिए आपकी जो एज है वो क्या है, अठारह से तीस साल की है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, ऑफिस असिस्टेंट में तो जो मैक्सिमम एज है अट्ठाईस साल है, लेकिन इसमें जो मैक्सिमम एज है वो तीस साल की रखी गई है, ठीक है। और यहाँ पर भी आपको बताया गया है कि कब आप पैदा हुए हैं और कब तक आपको यहाँ पे लेना है, ठीक है। ऑफिस ऑफिसर स्केल टू के लिए जो मैनेजर पोस्ट है, इसके लिए जो एज है वो क्या है, ट्वेंटी वन ईयर से स्टार्ट है। मिनिमम जो एज है वो क्या है, ट्वेंटी वन ईयर। क्यों ट्वेंटी वन ईयर इसको इसलिए रखते हैं क्योंकि यहाँ पे फ्रेशर्स को नहीं लिया जाता है। मतलब अगर आप कहीं भी नौकरी नहीं कर रहे हैं किसी बैंक में, जैसे आप मैनेजर स्केल टू के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उसके पहले वो दो साल का कम से कम एक्सपीरियंस मांगते हैं सेम फील्ड में, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें फ्रेशर्स को नहीं लिया जाता, इसलिए यहाँ पे जो मिनिमम एज है वो ट्वेंटी वन ईयर्स रखी जाती है और जो मैक्सिमम एज है वो थर्टी टू ईयर्स यहाँ पे रखी गई है। अगर बात करें स्केल थ्री की सीनियर मैनेजर की, तो यहाँ पर भी जो मिनिमम एज है वो ट्वेंटी वन ईयर्स है और जो मैक्सिमम एज है वो फोर्टी ईयर्स है। फिलहाल मेरा फोकस तो यहाँ पे इन दोनों पोस्ट के लिए ही रहेगा, ऑफिस असिस्टेंट और स्केल वन के लिए, क्योंकि मुझे पता है कि यहीं पे लगभग नाइन्टी परसेंट जो कैंडिडेट्स हैं अभी जो फॉर्म फिल करेंगे वो इसी में आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे और क्या एलिजिबिलिटी है। दूसरी एक तो एज की एलिजिबिलिटी होती है और दूसरी जो एलिजिबिलिटी है वो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या-क्या मांगे जा रहे हैं। तो यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के लिए जो डेट निर्धारित की गई वो चौदह आठ दो हज़ार सत्रह की है। मतलब यहाँ तक आपको रिजल्ट वगैरह सब कुछ आपके हाथ में होना चाहिए। इसके बाद अगर आपका रिजल्ट आया है तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। चलिए देखते हैं क्या है। ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ के लिए क्या है कि आपके पास क्या होनी चाहिए, बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए इन एनी डिसिप्लिन। अब इन एनी डिसिप्लिन का मतलब बता दिया तो आपको बार बार ये पूछने की ज़रूरत नहीं है किसी से कि मैंने बीए किया है तो मैं भर सकता हूँ, मैंने बीएससी किया है तो मैं भर सकता हूँ कि नहीं, मैंने बीटेक किया है कि नहीं। बस ये देखिए कि बैचलर्स डिग्री आपके पास है, चाहे वो किसी भी डिसिप्लिन में क्यों ना हो, और कहाँ से होनी चाहिए, किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी और इट्स इक्विवेलेंट। मतलब आप अगर यहाँ पे ओपन से फॉर्म भर रहे हैं तो भी आप, बहुत सारे लोग कहते हैं कि मैंने सिक्किम मणिपाल से किया हुआ है, डिस्टेंस एजुकेशन है तो क्या हम एलिजिबल हैं कि नहीं, इग्नू से किया हुआ है तो क्या हम एलिजिबल हैं कि नहीं। तो ये सारे अगर आपको पता है कि आपने किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से किया हुआ है, चाहे वो आप रेगुलर हो, चाहे वो ओपन लर्निंग से हो, चाहे वो आप डिस्टेंस लर्निंग से हो, आप यहाँ पे एलिजिबल हैं, किसी भी डिसिप्लिन से होंगे आप फॉर्म भर सकते हैं। और यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है, इसके आगे कोई भी परसेंटेज मिनिमम नहीं रखा गया है। मतलब आप बस पास भर हैं तो चल जाएगा काम, ठीक है। इससे मतलब नहीं कि नहीं मेरे साठ परसेंट से ऊपर आएंगे तभी मेरा सिलेक्शन होगा, या फिर मेरे तैंतीस परसेंट हैं तो मैं इंटरव्यू में छंट जाऊंगा, ये सब बातें आपको नहीं सोचनी है। केवल आप पास हैं, केवल इसी से मतलब है उनको, आपके पास डिग्री है बस, और कुछ नहीं, ठीक है। फिर दूसरी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि proficiency in local languages as prescribed by participating RRBs. इसका मतलब क्या है कि जिस भी आरआरबी में आप जा रहे हैं इंटरव्यू वगैरह देने के लिए, जिस भी क्षेत्र में है, तो वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है वो उसमें आपको प्रोफिशिएंट होना चाहिए, मतलब आपको समझ में आनी चाहिए बातें, ठीक है। क्योंकि अगर आप बनते भी हैं ऑफिस असिस्टेंट या फिर स्केल वन ऑफिसर पीओ वगैरह, तो ये आरआरबीज़ हैं, आपको गाँव में पोस्टिंग मिलेगी। तो अगर आपको वहाँ की लोकल लैंग्वेज नहीं आती तो वहाँ गाँव वालों को जा करके, जैसे आप अगर उत्तर भारत से हैं तो आपको दक्षिण भारत में भेज दिया गया, और अगर दक्षिण भारत में आपको वहाँ की लोकल लैंग्वेज नहीं आती है तो आप वहाँ कम्युनिकेट कैसे कर पाएंगे? उन लोगों को तो इंग्लिश भी नहीं आएगी, गाँव के जो लोग होते हैं सीधे सिंपल। तो आपको वहाँ की लैंग्वेज आनी चाहिए, इसलिए यहाँ पे प्रोफिशिएंट होना ज़रूरी है। और फिर यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि desirable working knowledge of computer. देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, डिज़ायरेबल। डिज़ायरेबल का मतलब क्या होता है? इसेंशियल ये क्वालिफिकेशन नहीं है। डिज़ायरेबल का मतलब इतना वो चाहते ही चाहते हैं कि अगर आपको कंप्यूटर की नॉलेज है तो आपके जो सेलेक्ट होने के चांसेस हैं वो और अच्छे हो जाते हैं, ठीक है। वैसे तो मेरे ख्याल से कंप्यूटर की नॉलेज सबको ही होती है, वर्किंग नॉलेज सबको होती है। फिर अगर मैं बात करूं ऑफिसर स्केल वन की, तो इसमें भी सारी चीज़ें वही हैं, बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए, कहीं से भी हो, ओपन लर्निंग से हो, डिस्टेंस लर्निंग से हो, इग्नू से हो, कहीं से भी हो। और यहाँ पे कोई भी परसेंटेज वाला झमेला भी नहीं है कि परसेंटेज कितने होने चाहिए, कितने भी परसेंट हो आपको ले लिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए नीचे क्या लिखा गया, preference will be given. Preference का मतलब ऐसा नहीं कि आप अगर किसी और क्षेत्र से हैं तो आपको सेलेक्ट नहीं किया जाएगा, लेकिन प्रेफरेंस का मतलब ऐसा वो चाह रहे हैं कि अगर इस इस फील्ड से लोग होंगे तो उनको अच्छा उनको लगेगा सेलेक्ट करने में, मतलब उनको प्रायोरिटी दी जाएगी सिलेक्शन में। कि अगर कैंडिडेट्स के पास डिग्री किसकी है, एग्रीकल्चर की है, हॉर्टिकल्चर की है, फॉरेस्ट्री की है, एनिमल हस्बेंड्री की है, veterinary science, agriculture engineering, pisciculture, agriculture मतलब वही है कि आपका मतलब एग्रीकल्चर या फिर एनिमल से रिलेटेड आपके पास कोई भी अगर डिग्री है तो आपको ज़्यादा आप कह रहे हैं। जैसे यहाँ पे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की भी बात आई, मतलब जो बीटेक वाले होते हैं उनको भी थोड़ा सा भय रहता है इस बात का, कहीं छटेंगे तो नहीं। तो ये सारी जो डिग्रीज़ है अगर आपके पास, तो आपको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी सिलेक्शन में, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं कि इस डिग्री नहीं तो आप अपने आप को हताश समझ लीजिए, आपके चांस तब भी उतने ही हैं। फिर यहाँ भी वही बात है कि आप प्रोफिशिएंट होने चाहिए लोकल लैंग्वेज में जिस भी आरआरबी के लिए आप जा रहे हैं। और यहाँ पर भी वही है, डिजायरेबल क्या होना चाहिए, वर्किंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर। तो ये क्या होगी, एजुकेशनल। तो यहाँ पे दो बातें आपको समझ में आती हैं कि एक तो आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए और यहाँ पे इसके लिए कोई मिनिमम परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं, और दूसरी बात कहीं से भी आपके पास डिग्री हो, बस रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए तो वो मान्य है, ठीक है।
नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखा गया है all educational qualifications mention should be from a university institution board recognised by government of India, approved by government regulatory bodies and the result should have been declared as on before 14/8/2017। मतलब कि आपके पास जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो किसी ना किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए जिसको भारत सरकार के द्वारा मान्यता प्राप्त है, वो वहाँ से आपको होनी चाहिए। तो आपके लिए कोई भी यहाँ पे झमेला नहीं है, मतलब टेंशन की बात नहीं है। और आपका जो रिजल्ट है, जैसे आप लास्ट ईयर में हैं, मान लेते हैं आप बीए कर रहे हैं, बीए के लास्ट ईयर में हैं, और अगर आपका रिजल्ट 14 अगस्त 2017 के बाद आता है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं फाइनल रिजल्ट। लेकिन अगर रिजल्ट की बात कर रहा हूँ, डिग्री की नहीं, ध्यान रखिएगा, डिग्री तो आपको बाद में मिलती है, डिग्री की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, किसकी बात कर रहे हैं, रिजल्ट की। फाइनल जो रिजल्ट आएगा आपका थर्ड ईयर का, फोर्थ ईयर का, जिस जो भी आप कर रहे हैं, वो 14 अगस्त तक या फिर 14 अगस्त से पहले ही डिक्लेयर होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल होंगे। उसके बाद अगर होगा तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। फिर दूसरी बात क्या है, प्रोफिशिएंसी इन लोकल लैंग्वेज। इसका मतलब यहाँ पे क्या है कि जो भी लोकल लैंग्वेज है उसमें आप प्रोफिशिएंट होने चाहिए। और इसमें कह रहे हैं कि अगर आप एग्ज़ाम देने जाते हैं किसी भी आरआरबी में इंटरव्यू, तो वहाँ पे देखा जाएगा कि जिस भी लैंग्वेज, जैसे आप अगर हिंदी लेते हैं तो आपको प्रोफिशिएंट तब माना जाएगा अगर आपके पास वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है उसमें आपने नाइन्थ या टेंथ में उस लैंग्वेज को पढ़ा हो, ठीक है। मतलब एट्थ के ऊपर लेवल तक अगर आपने उस लैंग्वेज को पढ़ रखा है तो आपको उस लैंग्वेज में प्रोफिशिएंट माना जाएगा। अगर नहीं पढ़ रखा है तो आपको यहाँ पे छः महीने का समय भी दिया जाएगा, ठीक है, सिक्स मंथ्स का समय दिया जाएगा कि आप वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है उसमें आप प्रोफिशिएंट हो सकें, अपने आप को उस तरीके से ढाल सकें। उसके बाद आपका एक एग्ज़ाम लेंगे, आरआरबी बोर्ड से ही आपको एग्ज़ाम एक देना होगा, उसको आप पास कर लेते हैं तो आपको नौकरी मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोफिशिएंट अगर आप नहीं भी हैं तो भी आपको छः महीने का बाद में समय दिया जाएगा कि आप अपनी तैयारी उस हिसाब से बना लीजिए कि आप लोकल लैंग्वेज समझ सकें, एग्ज़ाम दीजिए, फिर आपको नौकरी आपको फिर से रिज्यूम हो जाएगी। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। तो यहाँ पे आपको पता है कि जो एप्लीकेशन है वो आपको 24 जुलाई से 14 अगस्त के बीच में आपको यहाँ पे भरना है, उसी समय आपको फ़ीस भी भरना है और फॉर्म भी भरना है। तो यहाँ पे जो फीस रखी गई उसमें तो केवल दो ही क्राइटेरिया हैं, चाहे वो ऑफिसर स्केल वन टू थ्री की बात करूँ, चाहे ऑफिस असिस्टेंट की बात करूँ। अगर आप S C S T P W D candidates हैं तो आपको सौ रुपये भरने हैं, चाहे यहाँ पे ऑफिसर स्केल की बात करूँ, चाहे आप ऑफिस असिस्टेंट का फॉर्म भर रहे हैं तो। और जो अदर्स हैं, मतलब जो जनरल कैंडिडेट्स हो गए, ओबीसी हो गए, उन सब के लिए जो फीस का क्राइटेरिया वो कितना है, छः सौ रुपये रखा गया है, ठीक है। तो ये आपकी क्या है, फीस है। और यहाँ पे कह रहे हैं बैंक ट्रांजेक्शन वगैरह जो होगा वो आपको ही पे करना होगा, उसके लिए मतलब वो आरआरबी वाले उसको पे नहीं करेंगे। तो छः सौ अगर फीस है, दो चार रुपये पाँच रुपये जो भी ट्रांजेक्शन का लगेगा वो भी आपको जोड़ करके चलना है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे कि एग्जामिनेशन का स्ट्रक्चर कैसा होगा। तो एग्जामिनेशन का स्ट्रक्चर दोनों के लिए अलग अलग है। अगर मैं ऑफिस असिस्टेंट की बात करूँ तो इसमें प्री होगा और मेंस होगा, ठीक है, प्री और मेंस। क्यों? क्योंकि इसमें ऑफिस असिस्टेंट में इंटरव्यू हटा दिया गया है तो इंटरव्यू आपका नहीं होगा। प्री और मेंस के मार्क्स को लेकर के ही मेरिट बनेगी और उसी के आधार पर सिलेक्शन होगा। ऑफिसर स्केल वन की बात करूं तो प्री और मेंस के साथ यहाँ पे आपको इंटरव्यू भी देना है, ठीक है। बस ये आपका स्ट्रक्चर में अंतर है। और अगर देखा जाए प्री में क्या पूछा जाएगा दोनों एग्जाम में, तो ऑफिस असिस्टेंट और ऑफिसर स्केल वन दोनों में ही दो ही सब्जेक्ट पूछे जाएंगे प्री में। एक तो Reasoning, दूसरा न्यूमेरिकल एबिलिटी। चालीस क्वेश्चंस होंगे चालीस नंबर के, दोनों के टोटल अस्सी क्वेश्चन और अस्सी नंबर के। टाइम कंपोजिट दिया गया है फोर्टी फाइव मिनट्स का, पैंतालीस मिनट का कंपोजिट टाइम यहाँ पे दिया गया है। यही काम आपका ऑफिसर स्केल वन में भी होगा। बस डिफरेंस कहाँ पे होगा, लेवल में आपका डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। जो ऑफिसर ऑफिस असिस्टेंट का लेवल होगा वो ऑफिसर स्केल वन से थोड़ा सा नीचे होगा, ठीक है। इसका जो ऑफिस ऑफिसर स्केल का लेवल होगा वो ऊपर होता है, ठीक है। तो बस लेवल में आपको अंतर है, बाकी टाइम वगैरह की बात की जाए, नंबर ऑफ क्वेश्चन सब कुछ सेम ही है। तो यहाँ पे इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर आप प्री की तैयारी करते हैं तो केवल दो ही एग्जाम की तैयारी करेंगे जब तक आपका एग्जाम नहीं होगा, और उसके बाद जब हम मेंस के पास आएंगे तो आप पलट जाएंगे। क्यों? क्योंकि वहाँ पे आपको इंग्लिश भी मिल जाएगा, कंप्यूटर भी मिल जाएगा, जनरल अवेयरनेस भी मिल जाएगा। फिर पंद्रह दिनों के समय में आप इन तीनों सब्जेक्ट में कैसे मास्टर हो पाएंगे, ये तो आप समझ ही सकते हैं, नहीं हो पाएंगे। तो अभी से ही तैयारी करिए मेंस की। मेंस की जब आप तैयारी करेंगे तो इतना आप समझ के रखिए, उसमें प्री की तैयारी तो अपने आप ही इंक्लूड हो ही रही है, तो प्री की तैयारी अलग से करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे नीचे क्या लिखा गया है, Candidates for both the post have to qualify in both the test by securing minimum cutoff mark. Adequate number of candidate in each category depending upon the requirements will be shortlisted for the online mains examination. मतलब कह रहे हैं कि आपको यहाँ पे इंडिविजुअल जो कट ऑफ है, मतलब Reasoning में भी पास होना पड़ेगा और न्यूमेरिकल एबिलिटी में भी आपको पास होना पड़ेगा, दोनों में ही आपको यहाँ पे पास होना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आपको एक में ही पास होना पड़ेगा, ठीक है। या फिर कह लीजिए ओवरऑल कट ऑफ बनेगा, ओवरऑल कट ऑफ भी बनेगा, लेकिन आपको दोनों में अलग अलग पास होना होगा दोनों ही एग्जाम्स में, ठीक है। तभी आपको यहाँ पे मेंस का एग्जाम देने का मौका मिल सकता है। पहले हम यहाँ पे देखेंगे सेक्शनल कट ऑफ, फिर ओवरऑल कट ऑफ मिलेगा जितने बच्चे पास हुए हैं और जितनी पोस्ट हैं उनको लेकर के, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें मेंस एग्जाम में क्या क्या पूछा जाएगा, तो अगर हम बात करते हैं पहले ऑफिस असिस्टेंट की, तो Reasoning आएगा, numerical ability, general awareness, English language, Hindi language, computer knowledge. अब यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी दोनों नहीं आएगा, इन दोनों में से कोई एक आपको चुनना है, आपकी चॉइस है, ऑप्शनल है, ठीक है। और ऐसा भी नहीं कि अगर आपने हिंदी लैंग्वेज को चुन लिया है तो सारा का सारा पेपर आपका हिंदी में हो जाएगा, नहीं, सारा जो पेपर आपको देना है वो आप लैंग्वेज अपने आप शुरुआत में चुन सकते हैं और हर एक क्वेश्चन पे आप लैंग्वेज को बदल भी सकते हैं। इंग्लिश में तो हिंदी कर सकते हैं, हिंदी में तो इंग्लिश कर सकते हैं।
यहाँ पे लैंग्वेज का टेस्ट जैसा आपका होता है इंग्लिश लैंग्वेज का IBPS PO में केवल एक ही लैंग्वेज होती है, यहाँ पे आपको हिंदी लैंग्वेज भी चॉइस दी जाती है, जिससे आप दोनों लैंग्वेज में कोई एक लैंग्वेज ही यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं और जो आपने सेलेक्ट कर लिया है उसी में आपको एग्जाम यहाँ पे देना पड़ेगा। इंग्लिश का अगर सेलेक्ट करते हैं तो इंग्लिश लैंग्वेज में देंगे और हिंदी लैंग्वेज का अगर सेलेक्ट करते हैं तो हिंदी लैंग्वेज का जो पेपर बनेगा, लैंग्वेज का पेपर मतलब पेपर पूरा हिंदी में नहीं, हिंदी लैंग्वेज मतलब उसमें हिंदी ग्रामर, हिंदी पंक्चुएशन, वो सारी चीज़ें आएंगी, तो उसका पेपर आप देंगे, ठीक है। और यहाँ पे आखिरी में आपको क्या मिलता है, कंप्यूटर नॉलेज। ओके, तो यहाँ पे देखिए आपको Reasoning और numerical ability, general awareness, English, Hindi, computer knowledge सब क्या है, 40 क्वेश्चन ही यहाँ पे पूछे जाने हैं, लेकिन नंबर यहाँ पे सबके अलग-अलग हैं। जैसे मैं बात करूँ Reasoning और यहाँ पे मैथ की, तो या क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड कर लीजिए, दोनों के 40 क्वेश्चंस तो होंगे, लेकिन मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, 50 नंबर यहाँ पे आपको मिलेंगे। 40 क्वेश्चन 50 नंबर के होंगे। वहीं अगर बात करें जनरल अवेयरनेस की, तो वो आपका चा-, 40 क्वेश्चन 40 नंबर के होंगे। और जो लैंग्वेजेस हैं वो आपकी भी क्या है, चा-, मतलब एक क्वेश्चन एक ही नंबर का है, 40 क्वेश्चन 40 नंबर के पूछे गए हैं। कंप्यूटर नॉलेज की बात करें तो 40 क्वेश्चन 20 नंबर के ही होंगे। तो इस तरीके से टोटल 200 मार्क्स के क्वेश्चन बनेंगे और 200 क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। और इसके लिए भी आपको कंपोजिट टाइम दिया गया है 2 आवर्स का। कंपोजिट टाइम का मतलब क्या हो गया, सेक्शनल टाइम आपको नहीं दिया जाता है जैसे IBPS में दिया जाता है, PO में, बल्कि यहाँ पे आपको ओवरऑल दिया गया है दो सौ, 200 क्वेश्चन करने के लिए 2 घंटे का समय। जो आपका मन हो, जितना मन हो उतना करिए, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आई। नेक्स्ट हम देखते हैं कि ऑफिसर स्केल 1 के लिए क्या है। यहाँ भी Reasoning है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है, जनरल अवेयरनेस है और यहाँ पे 2 लैंग्वेजेस हैं और कंप्यूटर नॉलेज है। सेम पैटर्न इसका भी है। जो Reasoning और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है उनमें आपको 50-50 नंबर मिलेंगे 40 क्वेश्चन करने के, और जो लैंग्वेजेस हैं, जनरल अवेयरनेस है और लैंग्वेज है, वो आपके एक क्वेश्चन एक नंबर के, मतलब 40 क्वेश्चन 40 नंबर के। और जो कंप्यूटर नॉलेज है वो 40 क्वेश्चन 20 नंबर के आपके पूछे जाएंगे। तो 200 क्वेश्चन होंगे 200 नंबर के, और यहाँ भी टाइम क्या है, कंपोजिट टाइम दिया गया है 2 घंटे का, ठीक है। मतलब 120 मिनट में आपको 200 क्वेश्चन यहाँ पे करने हैं, ठीक है। और आपको पता है कि आरआरबी का पिछला बार हमने देखा था क्या हुआ था, बहुत ही हाई कट ऑफ गया था प्री का, क्योंकि क्वेश्चन के जो लेवल थे काफ़ी आसान थे, काफ़ी आसान क्वेश्चन पूछे गए थे और इसलिए बहुत सारे बच्चों ने बहुत अच्छा पेपर किया था और इसलिए कट ऑफ जो गया था बहुत हाई गया था। तो अगर आप ये सोच करके चल रहे हैं कि अरे कर लेंगे 50 क्वेश्चन, तो भूल जाइए, आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता है। अगर फिर से वैसा ही पैटर्न आपका पूछा गया, मेरे ख्याल से लेवल तो इसका लो ही रहता है, हाई लेवल तो बहुत ज़्यादा होता नहीं है। एक क्वेश्चन का सही और गलत होना आपके लिए बहुत मायने रखेगा, क्योंकि एक क्वेश्चन अगर आपका सही हो जाएगा तो हो सकता है आप मेंस के लिए क्वालिफाई कर जाएं, और एक क्वेश्चन गलत होने की वजह से ही आप बाहर हो सकते हैं। पिछली बार हमने ये सारी चीज़ें देखी थी कि जो बच्चे थे point seven five, point two five marks से रह गए थे, तो बहुत बुरा लगता है अगर आप इतने नंबर से चूक जाते हैं तो। ओके, तो तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से करनी होगी और औरों से अच्छी करनी होगी। अपने, अपना 100% देने का कोई मतलब नहीं है, औरों से अच्छी तैयारी आपको करनी होगी, इस तरीके से आपको पढ़ना होगा, ठीक है। इसीलिए कह रहा हूँ मेंस के लिए आप पढ़िए ताकि आपका पूरा कवर हो सके, पूरा सिलेबस जो है कवर हो जाए। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए, जैसे यहाँ पे कैसे मेरिट लिस्ट बनेगी, कैसे मार्क्स आप ऑब्टेन करेंगे, वो सारी चीज़ें। तो यहाँ पे बता रहे हैं जो करेक्टेड स्कोर होगा obtained by each of the candidate in different sessions if held will be normalised using equi percentile method. Equi percentile method को लगा करके नॉर्मलाइज किया जाएगा आपका स्कोर, मतलब प्री मेंस अगर आप दे रहे हैं तो उन दोनों के स्कोर को नॉर्मलाइज करके फिर फाइनल मेरिट निकाली जाएगी। अगर आप इंटरव्यू दे रहे हैं तो तीनों को नॉर्मलाइज किया जाएगा। और दूसरा पॉइंट यहाँ पे जो बहुत इंपॉर्टेंट है उसको आप समझ के रखिए कि पोस्ट ऑफ ऑफिस असिस्टेंट मतलब मल्टीपर्पज अगर ऑफिसर के लिए आप फॉर्म भर रहे हैं तो जो मेंस में आप पाएंगे नंबर केवल उसी को फाइनल मेरिट लिस्टिंग के लिए कंसीडर किया जाएगा। मतलब जो प्री एग्ज़ाम आपका है वो केवल क्वालिफाइंग नेचर का है, मतलब उसमें आप चाहे टॉप भी कर लें तो वो नंबर आपके नहीं जुड़ने हैं। मेंस में जितना नंबर पाएंगे उसी को फाइनल मेरिट लिस्टिंग के लिए यहाँ पे इंक्लूड किया जाएगा। यही बात आपकी ऑफिसर स्केल वन के लिए भी है कि जो भी मार्क्स आप पाते हैं मेंस एग्जामिनेशन में उसको कंसीडर किया जाएगा शॉर्ट लिस्टिंग के लिए, किसके लिए, इंटरव्यू के लिए। मतलब इंटरव्यू में आप शॉर्ट लिस्ट होते हैं कि नहीं उसका आधार क्या होगा, केवल मेन एग्जामिनेशन में जो आपने नंबर पाया है वो। प्री में आपने टॉप किया हो 200 में 200 नंबर, 200 नहीं सॉरी 80 नंबर का होगा, 80 में 80 नंबर भी आपने पाया होगा तो उससे कोई मतलब नहीं होगा, ठीक है। क्वालिफाइंग नेचर का ही केवल वो होगा। मेंस में जितना पाएंगे उतना ही आपके लिए वेटेज अच्छा रहेगा। और उसके बाद आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी मेंस और इंटरव्यू दोनों के एग्जाम को मिला करके। और ये एक बात यहाँ पे और बता दूं आपको कि जब तक आपका पूरा प्रोसेस हो नहीं जाता है, मतलब आप इंटरव्यू के लिए मान लीजिए आपका सिलेक्शन आ जाता है मेंस के एग्जामिनेशन में, लेकिन आपको नंबर नहीं पता चलेंगे कि आपने मेन एग्जामिनेशन में कितने नंबर पाए हैं, इसका खुलासा नहीं किया जाएगा। इंटरव्यू प्रोसेस होने के बाद जब आपको पूरा फाइनल मिलेगा रिजल्ट तो ही आपको पता चल पाएगा कि आपने मेंस में कितने नंबर पाए थे, इंटरव्यू में कितने नंबर पाए थे, ठीक है। और यहाँ पे बताया गया है कि जितनी पोस्ट होंगी उससे तीन गुना सिलेक्शन आपका लिया जाएगा। जैसे ऑफिस असिस्टेंट में मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर हंड्रेड पोस्ट हैं तो आपका जो मेंस में सिलेक्शन होगा वो जैसे प्री के बाद मेंस में लगभग 300 लोगों को बुलाया जाएगा एग्जामिनेशन के लिए, फिर इन 300 लोगों में से 100 लोगों को सेलेक्ट किया जाएगा। दोनों के लिए यही आपका फंडा है, लगभग तीन गुना लोगों को बुलाया जाएगा जितनी भी पोस्ट अवेलेबल होंगी उसमें, ठीक है। और यहाँ पे कह रहे हैं कि जो इंटरव्यू के मार्क्स हैं वो टोटल 100 नंबर में आपको दिए जाएंगे और इसमें भी जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो ऑफिसर स्केल वन टू थ्री के लिए वो 40 परसेंट से लेस आपको नहीं पाना है। अगर आप S C S T O B C P W D candidate हैं तो आपको 35 परसेंट से नीचे मार्क्स नहीं पाना है। मतलब अगर आप इंटरव्यू में 33 नंबर पाते हैं तो आप फेल हो गए, मतलब फाइनल मेरिट लिस्ट बनने में आपको कंसीडर भी नहीं किया जाना है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ये तो सारी हो गई बातें जो आपको एग्ज़ाम से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट बातें थी ध्यान में रखनी है, और कब से आपको फॉर्म भरना है, कैसे भरना है, कैसे तैयारी करनी है, क्या बातें आपको ध्यान में रखनी है हो गई।
अब हम नेक्स्ट बात करते हैं कि आपको इसके लिए तैयारी क्या रखनी चाहिए, syllabus क्या होना चाहिए, ये सारी जो चीज़ें हैं। तो इसके लिए जो आपको Preparation करनी है वो मैंने आपको पहले ही बताया कि आपको मेंस की ही Preparation करनी, जो मेन एग्जामिनेशन है उसकी। अभी हमने देखा कि प्री के तो आपके मार्क्स इंक्लूड ही नहीं होने, केवल क्वालिफाइंग नेचर का है। तो मेन की आप तैयारी करिए, उसमें आपको Reasoning, Quantitative Aptitude, general awareness और नेक्स्ट आपका जो भी लैंग्वेज आप लेना चाहें, हिंदी इंग्लिश जो भी आप लेना चाहें उसके लिए, और कंप्यूटर, ये आपके इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं मेन के एग्जामिनेशन के लिए। और यहाँ पे आपको पता है Reasoning और कंप्यूटर एप्टीट्यूड को मिला करके आपके 100 नंबर के क्वेश्चंस बनेंगे, बाकी के तीन सेक्शन मिला करके आपके सौ सौ नंबर के क्वेश्चंस बनेंगे। तो अगर आप ये दोनों सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट आपको लगता है, बहुत मजबूत करके रखते हैं, तो आप इस 100 में से बहुत अच्छे मार्क्स निकाल सकते हैं, ठीक है। और जितने अच्छे मार्क्स आप लेकर के आएंगे आपके सिलेक्शन के चांसेस उतने ही अच्छे होंगे, ठीक है। तो आपको बहुत अच्छे से तैयारी करनी होगी। इसके लिए Preparation कैसी करनी है, जो मैंने IBPS PO वाला वीडियो बनाया है, IBPS PO को लेकर के अभी मैं आपको यहाँ पे लिंक भी दे दूंगा, यहाँ पे ऊपर आपको लिंक मिलेगा। IBPS PO के लिए Preparation कैसे करनी है, syllabus क्या है। तो syllabus जो आपका IBPS PO का है वही आपका ऑफिस असिस्टेंट का है, वही आपका ऑफिसर स्केल 1 का है। syllabus में कहीं कोई अंतर नहीं होता है, सिर्फ आपको यहाँ पे ध्यान क्या रखना है, लेवल का। लेवल थोड़ा सा कम होता है। और मैं आपको और वीडियोस दूंगा या आप खुद से भी सर्च कर सकते हैं। पिछले साल जो मैंने वीडियोस दिए थे एग्जाम के बाद कि क्या-क्या क्वेश्चंस आए थे, क्या-क्या पजल्स आई थी, वैसे ही आप तैयारी कर सकते हैं। काफ़ी लो लेवल के रहेंगे तो उसके हिसाब से आपको तैयारी करनी होगी। ध्यान रखिए एग्जाम का लेवल आपका नीचे रहेगा तो इसका मतलब बहुत ज़्यादा लोग होंगे आपके रेस में। अगर एग्जाम का लेवल क्या है बहुत हाई रहता है, जैसे एसबीआई का एग्जाम बहुत हाई रहता है, तो रेस में बहुत कम लोग होते हैं, क्योंकि उतने ही लोग होते हैं जो उस तरह की पजल को सॉल्व कर पाते हैं। लेकिन यहाँ पे पजल्स भी आसान रहती हैं, नंबर सीरीज भी काफ़ी आसान रहेगा, क्वाड्रेटिक क्वेश्चन भी काफ़ी आसान रहेगा, डीआई भी काफ़ी आसान रहेगा, तो बहुत सारे लोग कर लेते हैं। तो डिपेंड क्या करेगा कि स्पीड आपकी कितनी है। स्पीड अगर आप मान लीजिए आप 200 में से 200 क्वेश्चन भी कर लेते हैं, लेकिन कब करना है, 2 घंटे के अंदर करना है। आपको ये मैं पूरा क्वेश्चन कर लूँगा, बस मुझे 4 घंटे का समय दे दो, तो ये कोई मैटर नहीं करता है, ठीक है। अगर आप 4 घंटे में 200 क्वेश्चन पूरे भी कर लें तो कोई बड़ी बात नहीं है। कोई 2 घंटे के अंदर ही अगर वो 150 क्वेश्चन भी करेगा तो इसका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या ध्यान रखना है, स्पीड का। स्पीड कहाँ से आएगी, प्रैक्टिस से। तो प्रैक्टिस कैसे करनी है आपको, जो पुराने पेपर से उनको उठा करके देखिए। मैं यहाँ पे आपको रोज़ वीडियोस दूंगा, हर एक सेक्शन की वीडियो दूंगा। आप चाहें तो अपने आप को फोकस कर सकते हैं Reasoning और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड प्री को लेकर के ही, लेकिन वो आपके लिए नुकसानदायक होगा। मैं कोशिश करूंगा आपको हर एक सेक्शन पे जब तक आपके एग्जाम नहीं होते हैं तब तक सारी वीडियोस दूँ, मतलब इंग्लिश भी दूंगा, मैथ की भी दूंगा, Reasoning की भी दूंगा और जनरल अवेयरनेस के ऊपर भी वीडियोस देने की मैं कोशिश करूंगा, जो कि आपके आरआरबी के लिए इंपॉर्टेंट हैं वो सारी, ठीक है। तो आपको मेरे साथ भी बने रहना है, आपको मैं सारी वीडियोस प्रोवाइड करता रहूँगा जिससे आपको नए नए कॉन्सेप्ट भी देखने को मिलेंगे। अगर आप चाहें तो आप देख सकते हैं IBPS PO के नाम से मैंने यहाँ पे एक प्लेलिस्ट बना के रखी है, IBPS PO और इसमें मैं जो सारी वीडियोस दे रहा हूँ डे वाइज दे रहा हूँ। अभी तक हमने डे 16 मतलब 16 वीडियोस मैंने इस टॉपिक पे दे दी है IBPS PO 2017। तो इसकी सारी वीडियोस आप देख करके रखिए और मैं हर दिन के हिसाब से अब वीडियोस दे रहा हूँ, 17 होगा, 18 होगा, जिससे आपको बहुत अच्छी नॉलेज मिलेगी IBPS PO के एग्जाम के लिए भी और आरआरबी के एग्जाम के लिए भी। कुछ लोग कहते हैं कि आरआरबी का अलग से वीडियो दीजिए, तो आरआरबी का अलग से कोई वीडियो नहीं होगा, आपका वीडियो सेम ही रहता है, कोई उसमें अलग पैटर्न नहीं है, कोई अलग syllabus नहीं है, बस आपके दिमाग का ये भ्रम है, ठीक है। तो केवल आप उस भ्रम के हिसाब से ही आपको लगता है कि आरआरबी कुछ अलग पूछेगा, पीओ में कुछ अलग पूछा जाएगा, पूछा वही जाएगा, बस लेवल का अंतर होता है, ठीक है। तो अगर आप हायर लेवल की तैयारी करते हैं तो लो लेवल आपका अपने आप ही तैयार होता रहता है। तो मेरे ख्याल से आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। फिर भी अगर किसी भी बात में डाउट आपको लग रहा हो तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं उसका आंसर करने की कोशिश करूंगा और आपके जो जो डाउट हैं वो भी दूर हो जाएंगे। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करके उनको भी बताएं भाई कि अब ओरिजिनल या फिर कहें ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, देखें, तैयारी करें, अपने आप को बैलेंस करें। अभी तक जहां घूम फिर रहे थे अब घूमना फिरना बंद करके तैयारी में जुट जाएं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहेंगी और आपके एग्जाम तक आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस मैं यहाँ पे देने का प्रयास करूँगा। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice day and bye.